नमस्का अधरशक मिद्रो जन्मक के पुकर में अखसपागत है आउटर जिले के ठाना रन होला के टीम ने मध्यारातरी अभियान में एक्टीव आउटो लिफ्टर सहित स्नैचर को किया की रफ्टार आउटर जिले के थाना रन्हौला की टीम ने मध्यरातरी अभियान में सक्रिया ओटोलिफ्टर सहीत स्नैचर को गिरफतार किया वह रन्हौला का बीसी है और एक वर्ष के लिए एकस्टरनी भी घूशित किया गया 16 अक्टूबर को धाना रन्हौला में F.I.R. दर्स की गई उसके कबजे से एक एक्टिव ओटोलिफ्टर सहीत स्नैचर के साथ एक C.M.P. एक लाईव कार्थूस चार चोरी की मोबाइल पून, दो मोटरसाइकल और दो स्कूटी को मामले में गिरफतार किया गया DCP के निर्देशों के तहट, क्षेत्रा धिकार में सक्रिय और कुख्यात स्नैचर ओटोलिफ्टरों को पकड़ने के लिए एक विशेश अभियान शुरू किया गया था एक समर्पित टीम, जिसमें हैट कॉंस्टीबल टेक्चन, देवेंद्र संदीब, सोनू, राना, मुकेश और कॉंस्टीबल सनिश शामिल थे जिसका नेतरुत्व ऐसे जो मुकेश कुमार से हैं और ACP जैपाल से हैं की समगर परियविक्षन में किया गया सुचना दाताओं की माध्यम से, जानकारी एकत्र की गए और CCTV केमरा फुटेज की गहन जांट से पता चला की सूरच उर्फ चिकना, जो थाना रन हौला का बीसी है, वह सक्रिय था और इस तरह के अपराद करने में शामिल था इसके अलावा 15 अक्टूबर को क्रैक टीम को विश्वसनिय जानकारी मिली की स्नैचर एक सफेद टीवीएस बाइक चला कर अपने लक्षे की तलाश में घूम रहा था टिप के अधार पर कई गष्टी टीमों को स्नैचर को पकड़ने के लिए तयार किया गया था लगभग 12 बजे एक संदिग्द व्यक्ति को सफेद अपाचे बाइक पर दीखा गया क्रैट टीम ने बीट स्काफ की गष्टी टीम के साथ मिलकर उसका पीछा किया और उसे नजफगर नांगडोई की बिचेंजर फार्म हाउस की पीछे पकड़ा संदिग्द की पहचान नवीन की रूप में हुई उसकी तलाशी की दौरान एक सी एमपी एक लाईव कार्तूस बरामद हुआ जिस मोटर साइकल पर वह सवार था टीबी एस बाइक की जाच जिपनेट पर करने पर EFIR थाना सागरपुर में चोरी की पाई गई इसलिए थाना रन्हुला में EFIR के तहट एक मामदा दर्स किया गया आरोपी को गिरफतार किया गया और सभी बरामत की चप्त की गई अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो किरफया चैनल सब्सक्राइब कर लें लाइक करें सेर करें कमेंट करें तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ नमस्क्राइब